आप सबका स्वागत करता हूं बैक टू स्कूल के यूट्यूब चैनल की सबसे इम्पोर्टेंट वीडियो में, जो होगी सोशल स्टडीज़ से रिलेटेड। और आज की इस वीडियो में हम करेंगे वैदिक काल के सबसे इम्पोर्टेंट देवता, यानी कि इस वीडियो में आपको पता लगेगा कि जब वैदिक काल था तो उस टाइम पर कौन से देवी देवता सबसे ज़्यादा अधिक अपना प्रभाव रखते थे। तो इस पूरी वीडियो को दोस्त शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है ताकि वैदिक काल के सभी देवताओं के बारे में आपको पता लगे, क्योंकि ये बेस्ट कोर्स है। और CTET 2021 के अंदर D triple S B, K V S, U P TET, super TET, हर एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्त शुरू करते हैं अपनी इस वीडियो को। इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे बैक टू स्कूल के एंड्रॉयड एप्लीकेशन को इंस्टॉल नहीं किया है तो कर लीजिए। दस हज़ार से ज़्यादा स्टूडेंट इंस्टॉल कर चुके हैं, तो आप भी इंस्टॉल करें और अपनी तैयारी को एक नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाएं। और दोस्त इंस्टॉल करके सब्सक्रिप्शन ले। आप जैसे ही काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जैसे कि अंशु, प्रीति कुमारी, दिव्या, मंजूषा और रुचिका सिंह, इन लोगों ने बैक टू स्कूल की एंड्रॉयड एप्लीकेशन का सब्सक्रिप्शन लिया है, तो आप भी ज़रूर लीजिएगा। चलिए दोस्त शुरू करते हैं। देखिए, अगर बात करें हम वैदिक देवता गणों की, तो इन देवताओं में काफ़ी सारे देवता मुख्य हैं, जैसे कि इंद्र देवता, अग्नि देवता और वरुण देवता। इनकी संख्या है मेन देवताओं की तीन। वैदिक टाइम पर लोग थे कृषि के अंदर जुड़े हुए, और लोग जब कृषि करते थे तो एक चीज़ ऑब्वियस होगी कि कृषि के लिए जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत होती थी उन उन चीज़ों के देवताओं को वो सबसे ज़्यादा पूजेंगे। तो कृषि में सबसे ज़्यादा ज़रूरत किन किन चीज़ों की होती है मुझे बताइए। वर्षा की, उसके अलावा जितनी भी नेचर की चीज़ें होती हैं उन सब की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि वैदिक जो टाइम था उस टाइम पर लोग रहते थे किसके पास? नेचर के पास। उस टाइम पर नेचर का बहुत ज़्यादा बोलबाला था, तो इसलिए देवताओं के अंदर तीन देवता सबसे इम्पोर्टेंट आए और उन तीन देवताओं के नाम है इंद्र, अग्नि और वरुण। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण ये तीनों थे। अब इन तीनों में अलग-अलग करके इनकी विशेषताओं को देखते हैं। अगर इंद्र की बात की जाए इन तीनों में, तो इंद्र इनके अंदर से वीरता का प्रतीक था और उसके साथ-साथ शक्ति का भी प्रतीक था, यानी कि पावरफुल। अगर आपको कोई व्यक्ति दिखाना है, कोई व्यक्ति आपको वीर तथा शक्तिशाली दिखाना है, तो आप इंद्र को दिखाएंगे।
ठीक है। उसके अलावा वो बादल तथा तड़ित का देवता था और उसे एक निक नेम भी दिया गया था और उसका निक नेम था वज्रबाहु। क्या निक नेम था इंद्र का? वज्रबाहु। तो इस टाइम पर इन तीन देवताओं में सबसे इंपॉर्टेंट इंद्र थे और इंद्र को ही वज्रबाहु के नाम से जाना जाता था। अब दूसरे इंपॉर्टेंट जो देवता थे वो कौन निकल कर आते हैं इस टाइम पर? देखिए, अगर दूसरे सबसे इंपॉर्टेंट देवता की बात करें तो वो निकल कर आते हैं अग्नि। पहले नंबर पर इंद्र, दूसरे पर अग्नि। अब देखिए, अग्नि की उपाधि धूमकेतु थी, यानी कि इनको धूमकेतु की उपाधि दी गई थी और उसे देवताओं का मुख, यानी कि देवताओं के अंदर सबसे गुस्सैल माना जाता था। और अगर कहीं पर भी ये कहा जाए कि देवताओं का मुख, फेस ऑफ डाइटीज, किसको माना जाता था? अग्निदेव को। ये अतिथि तथा दुर्ग का भेदक भी बताया गया है इन्हें, यानी कि ये तहस नहस करने वाले जो है देवताओं में से एक थे। तो दूसरे नंबर पर जो सबसे इंपॉर्टेंट निकल कर आए वो इंद्र के बाद निकल कर आए अग्नि। अब तीसरे देवता, तीसरे देवता जो इस टाइम पर निकल कर आए वो निकल कर आए वरुण देव। अब वरुण देव की इसके टाइम पर क्या इंपॉर्टेंस थी वो देखते हैं। देखिए, वरुण देव का रिलेशन था यहाँ पर आपकी एयर से। जैसे इंद्र देवता का वीरता से, शक्ति से, बादल से, वज्रबाहु उनका निकनेम, ऐसे ही अग्नि इसका रिलेशन था एग्रेशन से, वैसे ही वरुण का संबंध है वायु से और जल से। और जितनी भी ऋतुएं हैं, जितने भी मौसम हैं, उनका वर्गीकरण और उनकी व्यवस्था बनाए रखने वाला जो देवता था वो वरुण देव ही था। तो याद रखना, वरुण देव, अग्निदेव और इंद्रदेव, ये तीनों के तीनों वैदिक लोगों के लिए बहुत ज़रूरी थे, क्योंकि वैदिक लोग क्या थे? फार्मर, ठीक है। और वो लोग कैसे थे? वो लोग थे ग्रामीण, इतने साइंटिफिक लोग नहीं थे। अब एक और देवता का नाम निकलकर सामने आता है, सोम देवता। अब देखिए, सोम देवता का अगर उल्लेख पूछे कि कहाँ पर मिला है, तो याद रखना कि सोम देवता का उल्लेख मिला है ऋग्वेद के नौवें मंडल में। ऋग्वेद के नौवें मंडल में 114 सूक्तों में इसका जो है उल्लेख किया गया है। और सोम का रिलेशन किससे है? देखिए, अगर बात करें सोम की, तो सोम का रिलेशन चंद्रमा और वनस्पति के देवता से है। वनस्पति का मतलब क्या होता है? वनस्पति का मतलब होता है पेड़ पौधे। वनस्पति का मतलब क्या होता है? पेड़ पौधे।
ठीक है दोस्त, तो ये जो वैदिक देवतागण है इसमें सबसे इम्पोर्टेंट तीन और उनके अलावा भी कुछ कुछ देवता निकल कर आए जो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ के पहले पेज से आप क्लियर समझ गए कि ये पहला पेज तीन देवताओं को जो है डेडिकेट किया गया है, जिसमें इंद्र, अग्नि और वरुण है, और उसके अलावा फिर हमने सोम देवता को भी पढ़ा। ठीक है, ये कहाँ पर इसका जिक्र मिला? ऋग्वेद के नौवें मंडल में और 114 सूक्तों में। और ये किसका देवता है? चंद्रमा का और वनस्पति का। चलिए अब अगले देवता की बात करें तो अगली देवता थी वैदिक टाइम पर दुर्गा माता। इसे ईड़ा देवी के नाम से भी जाना जाता है और ये समृद्धि की देवी थी। तो आपसे एग्जाम में डेफिनेटली पूछा जाएगा कि अन, कि जो ईड़ा थी या फिर जो दुर्गा थी वो किस चीज़ की देवी थी? वो समृद्धि की देवी थी, प्रोस्पेरिटी की। इसे अन्नपूर्णा भी कहा गया है। ठीक है, चलिए अब रुद्र देवता नैतिकता की रक्षा करने वाला तथा महामारी के प्रकोप से बचाने वाला तथा अति क्रोधी देवता था। अगर बात करें रुद्र की, अब देखिए रुद्र को ही बाद में शिव कहा गया, शिव का ही दूसरा नाम रुद्र है, इसीलिए नैतिकता की रक्षा करने वाला, यानी कि यहाँ पर लोग ये मानते थे कि अगर किसी ने कोई गलत काम किया तो जो देवता उन्हें दंड देगा वो रुद्र देवता होगा। ठीक है, चलिए अब देखिए कुछ ऐसे भी मान्यताएं थी वैदिक लोगों की कि कुछ आधे देवता भी हैं, यानी कि ये तो पूरे देवता हो गए आपके, जो जिनके बारे में हमने बात की, इंद्र, अग्नि, वरुण, सोम देवता, उसके साथ आपकी दुर्गा देवी। लेकिन कुछ अर्धदेव भी थे, वो कौन-कौन से थे वो भी देख लेते हैं। देखिए अर्धदेव के अंदर मनु, त्रिक, ऋषि, गंधर्व तथा अप्सरा आदि आते थे। इनको आप पूरे देवता नहीं मानते थे, इनको आप आधे देवता मानते थे। लेकिन उस टाइम पर ये जितने भी देवी देवता जिनका मैंने जिक्र किया है, इनकी आप मूर्ति पूजा नहीं करते थे। याद रखना कि वैदिक काल पर ना तो मूर्ति पूजा होती थी और ना ही मंदिर का जो है निर्माण होता था। मंदिर और मूर्ति पूजा इस टाइम पर बिल्कुल भी अस्तित्व में नहीं थी। ठीक है, चलिए अब यज्ञों की अगर हम बात करें तो यज्ञ एक अलग चीज़ होती है, मूर्ति पूजा एक अलग चीज़ होती है और मंदिर पूजा एक अलग चीज़ होती है। तो यहाँ पर याद रखना कि मूर्ति पूजा और मंदिर पूजा का बिल्कुल भी प्रचलन नहीं था।
अब यज्ञों की बात करें तो देखिए श्रोत यज्ञों का संबंध सोम पूजा से था, यानी कि इस टाइम पर लोग अगर यज्ञ भी करते थे तो किसका करते थे? सोम का, सोम पूजा से था। और सोम यज्ञों में सर्वाधिक महत्वपूर्ण कौन सा था? अश्वमेध तथा राजसूय यज्ञ। याद रखना, आपसे पूछा जाएगा कि वैदिक लोगों के लिए कौन-कौन से यज्ञ सबसे इंपॉर्टेंट थे, कौन-कौन से यज्ञ सबसे इंपॉर्टेंट थे, तो आपको याद रखना है अश्वमेध और राजसूय यज्ञ। अगर आपसे पूछे किन से रिलेटेड थे तो ये रिलेटेड थे आपके वैदिक लोगों से दोस्त। ठीक है दोस्त, तो आज की इस वीडियो में आप क्या समझे? आज की इस वीडियो में आप कुछ बातें ये समझे कि मेन देवता थे इनके तीन, ठीक है, इंद्र, उसके अलावा वरुण और अग्निदेव, ठीक है। उसके अलावा रुद्रदेव के भी बारे में बात की गई है जो काफ़ी गुस्से में रहते थे। रुद्र के साथ साथ यहाँ पर जो है दुर्गा देवी की भी बात की गई है और इसके अलावा आपके अर्ध देवताओं की भी बात की गई है। उसके अलावा यहाँ पर एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट याद रखने की थी वो आप बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि वैदिक काल के लोग मूर्ति पूजा करते थे या नहीं और मंदिर पूजा का प्रचलन था या नहीं, तो बिल्कुल नहीं था, याद रखना। और ज़्यादा से ज़्यादा यज्ञ आपके किसके लिए होते थे? सोम पूजा के लिए होते थे, सोम देवता की पूजा के लिए। ये भी चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है ना, ओके। और सोम देवता अगर आपसे पूछे था कौन, तो आपको याद रखना है कि चंद्रमा और वनस्पति से इसका लेना देना था और इसके बारे में ही सबसे ज़्यादा क्या होते थे? यज्ञ, ठीक है। और बाकी तो चीज़ आपको पता लग ही गई है। इंद्र के बारे में भी क्वेश्चन आए तो इंद्र वीरता तथा शक्ति, बादल तथा तड़ित का देवता था, वज्रबाहु उसका निकनेम था। तो दोस्त इस वीडियो के अंदर रिपीट करके देख लो अगर आपको कोई चीज़ समझ में ना आए, वरना मैंने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को काफ़ी ईजिली आपको समझाने की कोशिश तो की ही है। तो दोस्त जैसे मैंने बोला वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी, तो वीडियोस को लाइक करें, दोस्तों तक शेयर करें और दोस्त आप भी सब्सक्रिप्शन ज़रूर लें, ठीक है दोस्त। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों से मुलाकात करता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, वीडियोस देखते रहना है, पढ़ते रहना है। टेक केयर दोस्तों।